भाई CM Punk पूरा शौक हो गया जब उसे पता चला कि एनजेपीडब्ल्यू का नाम ले सकते हैं किक ऑफ पैनल में, जब बिगी ने एनजेपीडब्ल्यू का नाम लिया था। लेकिन उससे ज़्यादा शौक तो हम तब हुए जब रात में पता क्या चला कि CM Punk को बेचारे को बंद कर दिया है यूएसए में। वो जहाँ से किक ऑफ पैनल पे थे ना, उसी स्टूडियो के अंदर बाथरूम गया होगा और बेचारे के साथ पूरा जेठालाल वाला सीन हो गया, जैसे जेठालाल गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स में बंद हो जाता है, ऐसी बेचारा CM Punk बंद हो गया। और फिर बाद में पूरा टूर ले रहा है, क्या हो गया, अच्छा यहाँ पे ये बना हुआ है, अच्छा यहाँ पे ये बना हुआ है। भाई CM Punk क्या हर चीज़ CM Punk के साथ क्यों होती है बुरी? मुझे ऐसा लगता है कोई भी एक्सपेरिमेंट होगा ना दुनिया का, सबसे पहला इसी पे होगा। अगर कोविड का सबसे पहला टेस्ट आया होगा ना, मुझे लगता है वो भी CM Punk पे ही आया होगा। तो yes, my champions of the world, मैं हूं 3dxchetan and भाई साहब मैं backlash 2024 France की बात तो क्या ही करूं, France बात करने के लिए तो कुछ बचा ही नहीं है ना, बात करने को देंगे भी नहीं crowd वाले। और कमेंटेटर्स ऐसा लगा था कि बस ऐसे ही आए हैं फ्री की सैलरी खाने के लिए, क्योंकि इनका तो कोई काम लग नहीं रहा था। मुझे जेन्युइनली बताओ कि कितने लोगों का ध्यान जो है कमेंट्री पर या फिर मैच में भी था, because हम लोग पूरे डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे ऑडियंस से। हमने तो ऐसी ऑडियंस नहीं देखी थी इससे पहले। wwe गई है, लंदन में गई है, सैन हुआन में गई है, कार्डिफ में गई है, बट जो ऑडियंस हमने France की देखी है ये अनमैच्ड है। और जो एनर्जी फील हो रही थी, my god that was something. इसका पता तो तभी चल गया जब Randy Orton का थीम सॉन्ग गा रहे हैं। हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि कोई Randy Orton का थीम सॉन्ग गा रही है crowd मिलके। यूनिटी की बात करूं तो France की यूनिटी भाई साहब बहुत तगड़ी थी। Randy Orton, Kevin Owens versus Solo Sikoa and Tama Tonga के मैच से शुरुआत होती है। जो मैंने कहा कि ऑडियंस को जस्टिस कैसे मिलेगा, ऑडियंस को जस्टिस ऐसे मिलेगा कि इन्होंने आते ही लड़ाई शुरू कर दी। मैंने कहा था ना निक ऑल्डिस मेरा फेवरेट जनरल मैनेजर है, कल उसने वो काम भी कर दिया। कल उसने कहा कि भाई एक काम करो, ठीक है अगर तुम्हें ऐसा ही करना है तो नो डिस्क्वालिफिकेशन कर देते, street fight इसको इनेबल कर देते। ये वाला मैच बन गया street fight. और मैं सही में बता रहा हूँ, ये सिर्फ नाम का street fight नहीं था, तबीयत से कुटाई भी हुई है। और जो Kevin Owens का हाल हुआ है, मुझे तो Kevin Owens के लिए बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है। आरकेओ भी पड़ी अनाउंसर टेबल पर, ऐसा नहीं है कि लाइक Randy Orton की टीम ही पिटी, पिटे दोनों और खूब तबीयत से पिटाई करी है। मेरे को सबसे बेस्ट जो लगा था ना, सबसे बेस्ट जो मूव था वो था जब चेयर्स सेट कर रहा था Kevin Owens, उसमें चेयर्स चेयर्स बजाया जा रहा था tama tonga को। मुझे तो लग रहा है दो तीन चेयर ही बजानी थी, लेकिन ऑडियंस का ऐसा रिएक्शन आ रहा था कि Kevin Owens ने आठ दस चेयर शॉट एक्स्ट्रा ही मारे हैं। और उसके बाद tama tonga की जो पीठ हो गई थी, मैंने कहा भाई welcome to WWE. क्या कह रहा था बे, एनजेपीडब्ल्यू होता है बस है और दूसरी कंपनी नहीं होती। नहीं, ऐसा tama tonga ने नहीं बोला, ऐसा ये लोग सोचते हैं। बट खैर उसके बाद जो ब्रेन बस्टर पड़ा चेयर्स के ऊपर, भैंस की आंख, मैं कह रहा हूँ यार ये खत्म कैसे नहीं हुआ मैच यहाँ पे, क्योंकि वो तो वो तो पूरा कंप्लीट खत्म करने के लायक ही था मूव, जैसा भी इतना भयंकर था।
लेकिन इस मैच में Randy Orton और Kevin Owens जीतते तो मेरे को लग रहा था जीत जाते, बट आ गया tanga loa. अब क्योंकि street fight कर दिया था इन्होंने, तो इन्होंने ऐसा हमें दिखाने की कोशिश करी नहीं नहीं हम फैंस के लिए कर रहे हैं, बट इन्होंने किया एक्चुअली में अपने लिए था ताकि Bloodline 2.0 को और बड़ी कर सके। tama tonga के रियल लाइफ ब्रदर यानी कि हाकू के दूसरे बेटे tanga loa, जो कि गेरिलास ऑफ डेस्टिनी टीम के नाम में हुआ करते थे एनजेपीडब्ल्यू के अंदर। गेरिलास ऑफ डेस्टिनी के मेंबर्स कौन कौन होते थे? tama tonga and tanga loa, दोनों बुलेट क्लब में भी रह चुके हैं and now like both are here. Tanga Loa ने बिल्कुल वैसे ही हेल्प करी जैसे कि अब तक बाकी के Bloodline मेंबर्स अपने Bloodline मेंबर्स की हेल्प करते आए हैं, है ना। Kevin Owens और Randy Orton ने मैच तो हार लिया, लेकिन उसके बाद जो Kevin Owens के मुंह से थूक निकल रहा था ना, वो क्लियरली ये इंडिकेट कर रहा था कि भाई बेचारे ने इतनी पिटाई खाई किस लिए, ताकि ये सब देख सके। मुझे लग रहा है कि Kevin Owens की रिटायरमेंट आ जाएगी, लेकिन Bloodline का खात्मा नहीं होने वाला। Kevin Owens कभी हॉल ऑफ फेम स्पीच में जाएगा ना, और उसे अगर दिख गए Bloodline के मेंबर, वो वहां पीटना शुरू कर देगा। बेचारे के साथ इतना बुरा क्यों होता है? मैं सब, मैं सही में कहूंगा कि as match, every match became beautiful just because of the crowd. तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है ये जज करना कि यार मैच जेन्युइनली अच्छा था या फिर बस हमें, क्योंकि मेरे को लगता है कल कैमोफ्लेज बहुत हुआ है, कल बहुत लोगों ने हगा है मैच के अंदर, लेकिन crowd ने बचाया है बहुत मैचेस के अंदर। फीमेल वाले में तो हुआ है ये, लेकिन इस वाले मैच के अंदर तो मेरे को लगा ये परफेक्ट था। अगर ये crowd ऐसी ना होती तो भी ये मैच बहुत अच्छा जाने वाला था। खैर यहाँ पर tanga loa की एंट्री होती है, Bloodline 2.0 बढ़ती जा रही है। अब मेरे को लग रहा है रोमन रेंस की जो Bloodline होने वाली है उसका रिटर्न, उसका जो वेट है अब वो नहीं हो रहा भाई। अब हमें चाहिए रिटर्न जल्दी से जल्दी। क्या होता है, क्या सर्वाइवर सीरीज में ही तुम आने वाले हो डायरेक्ट? मुझे तो लग रहा है वॉर गेम्स की तैयारी चल रही है अब तो सीधा। और हुआ क्या, लोग दूसरे वाले को जेकब फाटू का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जेकब फाटू की जगह आ गया tanga loa. <laughs> Bayley versus Naomi versus Tiffany का मैच हो, हो, हो रहा था। अच्छा एक और crowd की चीज नोटिस करेगी करी होगी, जब भी वन टू और जैसे ही किक आउट हो जाता तो लोग बोलते थे, मेरे को जो सुनाई दे रहा था वो कहते चेक रिपब्लिक, बट वो फ्रेंच में कह रहे थे simply two, simply two basically जैसे kicks out and two and half, मतलब बेसिकली कि दो ही हो पाए। तो ये कह रहे थे फ्रेंच के अंदर। फ्रेंच की जो कमेंटेटर टीम है इन्होंने एक्चुअली में France का बचपन बनाया है wwe के अंदर। उन्होंने जो कमेंट्री सुनी है ना बचपन में, उन्हीं कमेंटेटर से सुनी है, और ये डायलॉग उन्हीं का ही है और वही लोग ये बोले जा रहे थे। तो ऑब्वियसली समझ भी आता है। मेरे को एक दो चीज France के crowd की बढ़िया लगी, वो थी कि यार जो यूनिटी थी प्लस खुद की लैंग्वेज में चैंट्स। I remember जब लाइव इवेंट इंडिया में आई थी तो हम लोग अपने ही चैंट्स नहीं लगा रहे थे, हम लोग लगा रहे थे this is awesome, holy shit. हम लोग रेप्लिकेट कर रहे थे जो कि अमेरिकन फैंस कर रहे थे, जो कि मेरे को लगता है if WWE comes next time we should be prepared with our own chants. ऐसी चैंट्स होनी चाहिए कि Kevin Owens, सैमी ज़ेन कोई भी रिंग के अंदर उसे समझ तो नहीं आए, उन्हें चाहिए होगा हिंदी ट्रांसलेटर। हम अपनी लैंग्वेज ऐसे दिखाने से डरते क्यों हैं जब वो लोग नहीं डरते? तो वो फ्रेंच लोग इतना प्राउड कर रहे थे अपनी लैंग्वेज पे, तो मेरे हिसाब से हमें भी करना चाहिए। और next time we should also do chants in Hindi language, Bollywood वाली नहीं, ठीक है ना, अपनी हिंदी नॉर्मल लैंग्वेज में। खैर बेली नियोमी एंड टिफी का मैच आता है जिसमें बेली ने यहाँ पर टाइटल रिटेन तो करी, बट ये भी वो वाला मैच था जो कि बिना crowd के ब्लॉकबस्टर होने वाला था, और जिस जिससे मैं सबसे ज़्यादा इंप्रेस हुआ that was again Tiffany, but Bayley की performance was amazing, superb, and yeah I mean overall this match was also good. तो मैं इसके बारे में ज़्यादा और तो कुछ कह नहीं सकता और है भी नहीं कहने को। इसके अलावा आता है Jey Uso and Damian Priest का मैच, दोनों की एंट्री बैड एस। Jey uso का तो भाई मेरे को तो लगता है one of the greatest entrances में आ जानी चाहिए ये वाली जो एंट्रेंस देखने को मिली है। एक नया ही माहौल खड़ा कर दिया, अंधेरा हो जा रहा है, फ्लैश लाइट से लोग ऐसे ऐसे कर रहे हैं, man that was literally amazing visuals. Damian Priest की भी एंट्री बढ़िया लगी, not gonna lie, bad ass थी। नए एफपीएस वाले उन्होंने कैमरा निकाल लिया इंट्रोडक्शन के टाइम पे, जब फोर के वाला, फोर के भी नहीं था मुझे लग रहा है, एट के वाले कैमरा थे या ट्वेंटी के वाले कैमरा थे, I don't know, बहुत बहुत मस्त दिख रहा था उसके अंदर। जो जिमी, जो jey uso के लिए यीट कर रही थी ना ऑडियंस, वो मैंने किसी भी crowd के अंदर नहीं देखा कि वो हर बात पे यीट कर रही है। प्लस जब jey uso का पंच वाला सीक्वेंस आ रहा है with Damian Priest, and Damian Priest जब पंच मार रहा है तो नो यीट भी बोल रही है, yeet no yeet, yeet no yeet. ये अभी तक किसी भी crowd ने नहीं किया। मैं कहूंगा कि when it comes to the crowd hall of fame, ये वाली France की crowd को हॉल ऑफ फेम मिलना चाहिए। खैर इस मैच के अंदर जेडी मैकडोना की इंटरफेरेंस देखने को मिली, which was very surprising. अबे चल, सरप्राइजिंग कुछ भी नहीं था, हमें पता था जेडी आने वाली है। Damian Priest ने, Damian Priest का फुल कैरेक्टर स्विच हो रहा है। Damian Priest कह रहा भाई तू यहाँ क्या कर रहा है, तू पागल है, तेरे को पता ना मैं अकेला जीत सकता हूँ। जेडी मैकडोना की हेल्प अभी तो नहीं लगी, लेकिन बाद में जरूर लगी जब फाइनली jey uso जब जीतने वाला होता है तो उसका पैर रोप पे रख दिया। I am like यार सीरियसली ऐसा जाएगा ये मैच? मतलब जे वर्सेस Damian Priest को मैं कहूंगा कि मेरे, मेरे पास ज्यादा होप नहीं थी इस मैच के लिए, बट ये match ultimately turns out to be a good match, like a good world heavyweight championship match. और मैं इतना भी कह सकता हूँ Jey Uso is definitely ready to be a world champion. इसके पहले मेरे को नहीं लग रहा था, बट इस मैच ने, या अगेन I don't know, शायद से मैं अगेन भटक रहा हूँ crowd की वजह से, बट मेरे को लगा कि Jey Uso world heavyweight championship जीतने के लायक है। jey uso की जो सुपर किक्स थी, स्प्लैश थी, जो सब होने वाला था, बट then Finn Balor भी आते हैं। एस होल की चांस लग गई थी जेडी मैकडोना के लिए, आपको पता चल गया होगा। मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर डोमिनिक मिस्टीरियो इंजर्ड ना होता, डोमिनिक मिस्टीरियो भी देखने को मिलता तो उसका क्या हाल होने वाला था। खैर Damian Priest को पता चल गया था कि ओके jey uso ऐसे तो नहीं हारने वाला, बंदे को टॉप रोप से साउथ ऑफ हेवन दिया एंड बूम टाइटल रिटेन कर ली। Damian Priest की भी मैं दाद देना चाहूंगा कि उसने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन लाइक। हाँ चैंपियनशिप जाने तो वाली है, लेकिन अभी तो तुम एंजॉय कर सकते हो, अभी तो तुम एंजॉय कर सकते हो। This match was also good, not going to lie. उसके अलावा एक और चीज पता चली कि ये largest gate of any arena show बना इन wwe हिस्ट्री, यानी कि wwe की हिस्ट्री में जो भी अरीना शोज हो रहे हैं उसके अंदर सबसे ज्यादा पैसा जिसमें कमाया ना wwe ने, वो ये वाला शो बना है। And that is incredible because WWE वही कंपनी है जिसने ब्रॉक लेसनर को बुक किया है, जिसने रोमन रेंस को बुक किया है, जिसने स्टोन कोल्ड को बुक किया है, जॉन सीना को बुक किया है, रॉक को बुक किया है, होगन को बुक किया है। But now they are breaking record with this. Obviously ये France का भी चक्कर हो सकता है कि नई जगह पे गए हैं, but a record is a record. क्या बोल सकते हैं भाई। <laughs> इससे तो बेहतर ही है ना कि भाई हमें बंदे चाहिए हमारी सीट भरने के लिए, इससे तो बेहतर ही है। Kabuki Warriors versus Jade and Bianca के बीच देख-, देखने को मिला मैच, जिसमें I think हमें बॉच भी देखने को मिला जब वो कायरी सेन इलीगल हो गई थी। रेफरी कह रहा नहीं नहीं तुमको जाना पड़ेगा, बट then tag लेके गई। I am like ऐसा कैसे हो सकता है, अगर इलीगल है तो टैग की क्या जरूरत है। So it was very messed up. तो मैं कहूँगा कि हाँ ये उस मामले में तो बेकार ही था, बीच में दो स्लॉपिश वो मोमेंट्स भी देखने को मिले थे। But ultimately Bianca Belair and Jade Cargill ने टैग टीम चैंपियनशिप जीत ली, जिसकी एक्सपेक्टेशंस भी लग रही थी। मैं कह रहा बियांका तो अकेले हरा देगी, जेड की क्या जरूरत है, अब दोनों आ गई है तो टैग टीम चैंपियनशिप जा कहाँ रही है, जा तो वहीं पे आ रही है। तो बियांका एंड जेड ने चैंपियनशिप जीती। And trust me when I say this, ये चैंपियनशिप अब कहीं नहीं जा रही, अनलेस इन दोनों के बीच धोखा हो या कुछ हो, ये चैंपियनशिप्स कहीं नहीं जा रही। wwe ने बम फोड़ दिया रात में king of the ring announce करके कि भाई किंग ऑफ द रिंग तो ऑब्वियसली खैर पता ही था आने वाला, लेकिन मैचेस अनाउंस कर दिए रॉ के लिए। You have Drew McIntyre versus Finn Balor, ओ भाई बहुत बढ़िया। Ilja Dragunov versus Ricochet, killer killer. Kofi Kingston versus Rey Mysterio and Gunther versus Sheamus. नहीं नहीं मारो हमें, जिंदा मत छोड़ो तुम, तुमने backlash दे दी, अब तुम क्या चाह रहे हो हम इधर भी नंगा नाच करें। भाई मैं सही में कह रहा हूँ कि इतनी अच्छी France की crowd देखने के बाद ना ऐसा अगर कोई मैचेस दे रहा है तो अमेरिका के ऑडियंस को अपनी शर्ट उतार के ना ऐसे नाचना चाहिए। ये भाई गुंथर वर्सेस शेमस देखने को मिल गया, इलिया ड्रैगनोव वर्सेस रिकोशे देखने को मिला, ड्रू वर्सेस फिन, अबे यार भाई मजे लो भाई। और मजे सिर्फ इनके नहीं वेगस के भी आने वाले, because vagus में रेसलमेनिया अनाउंस हुई है और अनाउंस तो ऐसी हुई कि लोगो ऐसा बना दिया इन्होंने कि मजा ही आ गया भाई साहब। ग्राफिक डिजाइनर की तो जॉब जो है मेरे को लग रहा है अब बिल्कुल सेफ है, क्योंकि उसने ये जो लोगो बना के दिया one of the best WrestleMania logos of all time है। और ये हमको भी पता है जब, जब सिटी ऐसी जगह पे जाती है जो कि किसी थीम बेस पे होती है, जैसे डिट्रॉइट पे जाती है तो थोड़ी मैकेनिकल फील दे देती है, वेगस में जाती है तो कसिनो फील दे देती है, लेकिन भाई रेसलमेनिया का लोगो लाजवाब। अगली रेसलमेनिया वेगस में होने वाली है और ऐसे रूमर्स भी आ रहे हैं रॉक वर्सेस ब्रॉक देखने को मिल सकता है, बट खैर वो तो बात की बात है, उसके बारे में तो अभी बात नहीं कर सकते। अभी जो हम बात करेंगे वो मेन इवेंट की, Cody Rhodes versus AJ Styles. इस मैच में तो सबसे पहले जेसिका कार रेफरी, उसको कॉन्ग्रेचुलेशंस because वो पहली रेफरी बनी जिसने wwe चैंपियनशिप के पीएलई मेन इवेंट में रेफरी की है एज वुमेन, मतलब एज वुमेन नहीं मतलब पहली वुमेन बनी है वो। सो या जेसिका कार तो भाई अलग ही रिकॉर्ड बनाते जा रही है, <laughs> मतलब फर्स्ट फीमेल के नाम पे सब कुछ सब मिले जा रहा है जेसिका कार को। मैं कह रहा हूँ यार और फीमेल रेफरी इतना क्यों नहीं चल पा रही जितना वो चल रही है। एनीवेज एजे वर्सेस कोडी, मेरे को लगा कि crowd अगर किस नहीं यार crowd की तो क्या ही बात करनी, वो सब में एक्टिव थे यार, बात तो ये है ना वो सब में एक्टिव थे।
यहाँ पे cody rhodes ने स्टारडस्ट का कॉल बैक भी दे दिया। अगर aj styles ने उसी पे टीज किया था तो cody rhodes ने उसी का कॉल बैक देके बताया कि ले भाई ये यही चाहिए था ना तुझे, ये ले ले। फ्रेंच कमेंटेटर्स की भी रिस्पेक्ट काफ़ी हुई थी और aj styles ने भी काफ़ी करी, लेकिन aj styles की वजह से ही उनकी रिस्पेक्ट टूट गई। बोले तो टेबल टूट गई पूरी। <laughs> बेचारा यार। खैर मेरे को पता है बेस्ट मोमेंट कौन से लगे, दो। एक बर्निंग ए हैमर जब पड़ा aj styles की तरफ से, भाई साहब are you kidding me, you are saying कि केंता कोबायाशी का फिनिशर जो कि उसने खुद सात बार यूज किया है वो wwe के अंदर यूज हुआ है। अगर आपको नहीं पता तो बर्निंग हैमर फिनिशर की मैंने जो है वो भी बनाई है, क्या बोलते हैं, फिनिशिंग फ्राइडेज की सीरीज में वीडियो भी बनाई थी। एंड आज wwe television पर हमें बर्निंग हैमर देखने को मिला। नॉट जस्ट that, उस पर किकआउट देखने को मिला at one, at one, at one. भाई पागल हो गया यार, बर्निंग हैमर पे लोग इंजर्ड होते हैं, मर जाते हैं, तुम लोग वन पे किक आउट कर रहे हो। बड़ा अच्छा था, मोमेंटम बहुत तगड़ा, क्योंकि cody rhodes ने वहां से कैप्चर कर लिया था। ही रियलाइज कि भाई अब तो मैं आ गया हूं पूरे अग्रेशन में। यही चीज जो एग्जैक्ट सेम सिनेरियो अगर wwe की जगह ऑल एलीट wrestling पे होता तो इस समय पर जितने भी ऑल एलीट wrestling के फैंस हैं, ट्विटर के फैंस हैं, वो जाते और एक अच्छा सा गार्डन ढूंढते और उसे पहले खरीदते, उसकी रजिस्ट्री कराते, सब कुछ कराते और उसके आसपास बाउंड्री लगाते और वहां जाकर मूत देते। इतना पसंद आता उन लोगों को। लेकिन क्योंकि ये wwe के अंदर हुआ था, उन्हें हो गई प्रॉब्लम कि कोई वन पे कैसे किक आउट कर सकता है। मैं आपको एक साल के अंदर पिछले हजार मैचेस दिखा सकता हूं ऑल एलीट wrestling के, जिसमें एक पे किक आउट किया हो और इनका कच्चा गीला हो गया था। बट खैर उसकी बात नहीं करेंगे। मेरे को जेन्युइनली बड़ा मजा आया बर्निंग हैमर देख के। और cody rhodes को पता चल गया कि अब इसको कैसे काउंटर करेंगे, कोई बड़ी चीज ही करनी पड़ेगी अब aj styles को अगर हराना है और ऊपर से crowd को भी जस्टिस देना है, इतना तुम नाच रहे हो हमारे लिए तो हमें भी कुछ करना है। बंदे ने नॉर्मल कोडी कटर की जगह सुपर कोडी कटर दिया टॉप रॉप से जाके, एंड then हमें क्रॉस रोड्स देखने को मिला। टाइटल रिटेन रखी cody rhodes ने and that's it, that's over. लोग कंपेयर कर रहे हैं ऑस्प्रे एंड डैनियल ब्रायन से, मैं कह रहा हूं कंपेयर करने की जरूरत ही नहीं है भाई। This match was special definitely. और ये पेपर व्यू बनता है मेरे हिसाब से एक फाइव स्टार पेपर व्यू, जहां उम्मीद भी नहीं थी कि यार रेंस नहीं है, रॉलिंस नहीं है, तुम्हारा गुंथर नहीं है, इस पेपर व्यू से क्या होगा, लेकिन इस पेपर व्यू ने वो करके दिखाया। Again thanks to crowd of course, इस पेपर व्यू ने वो करके दिखाया जो कि शायद इमेजिनेबल भी नहीं था। एक तो शो अच्छा दे दिया, मैचेस अच्छे दे दिए, largest gate in WWE history बन गया, एक बढ़िया एक्सपीरियंस दे दिया crowd की तरफ से। मेरे को लगता है कि backlash was amazing, simply five star, take it from me. Anyways, comments में लिखकर बताना आप अपने थॉट्स, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ ट्राइबल चीफ मेरी जान, बट वीडियो सच लगे तो सब्सक्राइब करके मान। और ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan, 3dxchetan.
3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan.